तो नमस्कार साथ यो उत्तरप्रदेश सरकार का बहुत बड़ा एलान सामने आया है जिसमें परिवार के एक सदस्य को नोक्री दी जाएगी और इस नोक्री के लिए परिवार कार्ड बनाए जाएगे जिसमें उत्तरप्रदेश में सभी परिवारों के परिवार कार्ड को दी जाएगी जब तक यह परीवार कार्ड नहीं बनते तब तक राशन कार्ड को ही इसका आधार nerv mindset जाएगा और उसके अंतरगत क्या बूर सतलगे शुब्स ऐदा क्य यहiebenीं कुछ दिनों से जो है जो एक पात्र लोग हैं जिर को राशन मिल रहा था वो पात्र से परिवार के एक सदेश्य को नौकरी दी जाएगी, जौब दी जाएगी, पांच सावलों में इस काम को पूरा कर ले जाएगा, सरकार की ओर से पहल की गई है, जिसमें परिवार कार्ड बनाने का एलान किया गया है, उस परिवार कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ा और उसकी आर्थिक इस्तिति क्या है यह सारी जानकारी उस परिवार कार्ड में एकत्रत की जाएगी और उसी के माध्यम से परिवार के एक सदेश्य को जहां पर सरकार को लगेगा कि इस परिवार के एक व्यक्ति को रोजगार देने की जरूरत है इसकी आर्थिक इस्तिति जो है इसको रोजगार दिया जाएगी तो उस व्यक्ति को जो है उत्रप्रते सरकारी की और से रोजगार दिया जाएगा लेकिन रोजगार किस तरीके का होगा इस पर कोई भी जानकारी नहीं आई यह जैसे जानकारी आएगी आप तक वह जानकारी पहुंचा दिजाएगी ज कि जो भी इंफॉर्मिशन सरकार की और से आये मैं उस पर वीडियो बलाओ और आप तक पहुचा दूँ देखे उत्तर प्रदेश सरकार ने बिभीन पदों पर नोक ने निकाली है बहुत भरतिया निकाल रही है उत्तर प्रदेश सरकार और उन भरतियों के माध्यम से सरकार उ के जबा यहाव को रोजगार दे रही है तो सरकार ने इसमें पर फिलाल काम चल रहा है के इप Argentina ऑठ गया है प्रंत आम पुछा दिए गी अगर इस वीडियों से जरा भी आपको सहत्ता आमिलिहिओ पिलीज डाइक कर दिजे साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें गंटी के चानल दबाकर आप पर किलिक कर लेजिए ताकि घर बैठें आपको नए नीम हैर्पूर्ड वीडियो की जानकारी मिलते रहे और साथ यूपी सरकार ने के और से जब भी है परिवार कार्ड बनने शुरू हो जाएंगे तुरंत और किस तरीके से आप नोकरी लेंगे पहभी जानकारी में बहुत जल्द अपनी इस वीडियो के मातल से आपको दुमा तुप्रिज मेर साथ बने रहेगे